हेलो दोस्तों, welcome to DSD cars. और भाई आज के वीडियो में बात करने वाले हैं Renault Kwid 2022 के बारे में। और Alto K10 2022 आने के बाद हो सकता है कि Renault Kwid की भी जो वैल्यू है वो भाई मार्केट में बढ़ जाएगी, क्योंकि Alto K10 को जो लोग ओवर प्राइस कह रहे हैं वो कहीं ना कहीं Renault Kwid की तरफ शिफ्ट हो सकते हैं। पहले भी Maruti Alto 800 और kwid की भाई कड़ी टक्कर थी और अब भी भाई ये टक्कर जारी रहने वाली है। ये युद्ध कभी खत्म होने वाला नहीं है, क्योंकि Alto K10 अब एक लीटर के इंजन में आ गई है और kwid भी आपको एक लीटर के इंजन में मिलती है। तो कंपैरिजन तो भाई कहीं ना कहीं ज़रूर होगा और जो गाड़ी बढ़िया होगी कस्टमर उसे ही खरीदेंगे, क्योंकि जब कोई कस्टमर अपना पैसा लगाता है तो उसको वैल्यू फॉर मनी और बढ़िया चीज़ खरीदने का भाई पूरा हक है। अच्छे से देखो, जांचो परखो और फिर गाड़ी खरीदो। तो आज के वीडियो में Renault Kwid RXT 1.0 का जो review है वो करने वाले हैं। क्या कुछ फीचर्स आपको इस गाड़ी में मिलेंगे वो सारी बातें करेंगे। तो टर्न इंडिकेटर आपको बिल्कुल ऊपर प्लेस किया हुआ मिलता है, उसके बिल्कुल बीच में एलईडी डीआरएल्स आपको मिल जाते हैं। हेलोजन में ही जो हेडलाइट है वो kwid में आपको मिलती है। फोग लैंप का कोई भी ऑप्शन आपको गाड़ी में भाई नहीं मिलता है। नीचे आपको ब्लैक कलर का जो बम्पर है वो मिलता है और स्किड प्लेट टाइप का जो डिजाइन है वो भी यहाँ पे दिया गया है। क्रोम फिनिश के साथ में जो ग्रिल है वो मिलती है, सिर्फ एक ही लाइन के ऊपर क्रोम है, बाकी ब्लैक आपको मिलती है। और बड़ा सा रेनो का जो लोगो है वो आपको फ्रंट में यहाँ पे दिख रहा है। तो ओवरऑल जो फ्रंट लुक है वो काफी एग्रेसिव भाई kwid की लगती है। एसयूवी टाइप की जो लुक है वो कहीं ना कहीं लगती है। और ये है गाड़ी की साइड लुक। साइड में अगर बात करें तो 14 इंच के ब्लैक कलर के स्टील व्हील और व्हील कवर के साथ में आपको गाड़ी में टायर्स मिलते हैं। ब्लैक कलर की बॉडी क्लेडिंग आपको व्हील आर्क के ऊपर दी गई है। साइड में कोई भी बॉडी क्लेडिंग आपको नहीं मिलती है। ये जो ब्लैक स्टिकर आप देख रहे हैं ये केवल स्टिकर है, कोई भी प्लास्टिक पार्ट ये नहीं है। एक सौ चौरासी एम एम की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो आपको मिल जाती है एबीएस और ईबीडी के साथ में। रियर में ड्रम और फ्रंट में डिस्क ब्रेक आपको मिलते हैं। जो टर्न इंडिकेटर्स हैं वो व्हील आर्क क्लेडिंग के बिल्कुल ऊपर प्लेस किए गए हैं। सिल्वर कैप के साथ में जो ओ आर वी है वो आपको मिल जाते हैं। A pillar body colour, B और सी दोनों ही पिलर्स आपको ब्लैकआउट मिलते हैं। ब्लैक कलर में ही जो डोर हैंडल्स हैं वो आपको गाड़ी में मिलते हैं। नॉर्मल एंटीना आप छत पे देख सकते हैं। साइड और रियर का जो कंबाइंड लुक है वो यहाँ से आप देख सकते हैं और देखने में काफी बढ़िया जो लुक है यार वो लगती है, लेकिन लुक्स के मामले में भाई सबकी पसंद अलग अलग हो सकती है। टेल लैंप की बात करें तो स्टाइलिश टेल लैंप्स आपको भाई मिल जाते हैं। स्प्लिट टेल लैंप नहीं है, लेकिन जो लुक है वो काफी बढ़िया यहाँ पे आपको मिलती है। यहाँ पे आपको मिलता है रिफ्लेक्टर और जो ब्लैक कलर का बम्पर है वो आपको पीछे मिलता है। और जो पार्किंग सेंसर्स है वो भाई बम्पर पे प्लेस किए गए हैं। दो छोटी छोटी लाइट दी गई है नंबर प्लेट पे लाइट डालने के लिए और रिवर्स कैमरा भी आपको गाड़ी में मिल जाता है। डिफोगर या वाइपर वगैरह कुछ भी पीछे नहीं मिलता है। हाई माउंट स्टॉप लैंप और छोटा सा जो स्पॉइलर है वो आपको भाई गाड़ी में मिल रहा है यहाँ पे। तो देखने में आपको ये गाड़ी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना।
अनलॉक और लॉक बटन के साथ में जो रिमोट कंट्रोल चाबी है वो आपको मिलती है। एक ही रिमोट कंट्रोल चाबी आपको मिलती है, दूसरी चाबी पे कोई भी बटन आपको यहाँ पे नहीं मिलते हैं। अब चलते हैं गाड़ी के अंदर और देखते हैं कि अंदर क्या कुछ फीचर्स Renault kwid में दिए गए हैं। तो नॉर्मल नॉब मिलती है आपको दरवाजे को लॉक अनलॉक करने के लिए। डोर हैंडल्स ब्लैक कलर में मिलते हैं। बोतल होल्डर और छोटा मोटा सामान रखने की जो जगह है वो दरवाजे पे मिल जाती है, लेकिन स्पीकर लगाने की जगह आपको दरवाजे पे नहीं मिलती है। ड्राइवर सीट हाइट एडजस्टमेंट का कोई ऑप्शन आपको नहीं मिलता है। फैब्रिक सीट्स आपको मिलती है और रेड कलर का जो थीम है वो भी आपको सीट पे मिल जाता है आरएक्सटी वेरिएंट में। फिक्स हेडरेस्ट आपको यहाँ पे मिलते हैं। और भाई ये है इस गाड़ी का डैशबोर्ड। ब्लैक कलर का जो डैशबोर्ड है वो आपको मिलता है और ड्राइवर के राइट साइड में पावर एडजस्टेबल ओआरवीएम का जो कंट्रोल है वो दिया गया है। क्रोम फिनिश के साथ में ओपनेबल क्लोजेबल एसी वेंट्स दिए गए हैं। फुली डिजिटल एमआईडी मीटर आपको मिल जाता है Renault kwid में भी, जैसा कि बाकी रेनॉल्ट की गाड़ियों में आपको भाई देखने को मिलता है। नोब दी गई है जिससे कि सेंटर डिस्प्ले में जो डिजिटल इन्फॉर्मेशन है वो आप आसानी से भाई चेंज करके देख सकते हैं। स्टीयरिंग की बात करें तो स्टीयरिंग पे कोई भी कंट्रोल आपको नहीं मिलता है। पियानो ब्लैक फिनिश और क्रोम फिनिश के साथ में डी कट शेप स्टीयरिंग आपको भाई गाड़ी में मिल जाता है। डुअल एयरबैग के साथ में गाड़ी आती है और स्टीयरिंग को आप टिल्ट एडजस्ट या फिर टेलीस्कोपिक एडजस्ट नहीं कर सकते हैं, यानी कि फिक्स स्टीयरिंग ही आपको इस गाड़ी में मिलता है। सेंटर कंसोल पे चले तो आठ इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको मिल जाता है। Android Auto, Apple CarPlay, USB, aux और ब्लूटूथ से कनेक्ट हो सकता है। वॉइस रिकग्नाइजेशन भी आपको यहाँ पे मिल जाता है और जो यूएसबी वीडियो प्लेबैक है वो भी भाई स्टीरियो में आपको मिल जाता है। क्रोम फिनिश की सराउंडिंग पूरे स्टीरियो के चारों तरफ दी गई है और पियानो ब्लैक फिनिश के साथ में भाई बढ़िया लुक सेंटर कंसोल पे आपको मिल जाती है। दो स्पीकर्स आपको इस गाड़ी में मिलते हैं। फ्रंट पावर विंडोज के जो कंट्रोल्स हैं वो आपको भाई स्टीरियो के नीचे ही मिलते हैं। लॉक अनलॉक का जो बटन है वो भी यहाँ स्टीरियो के नीचे दिया गया है। हैजार्ड स्विच यहाँ पे दिया गया है। मैनुअल एसी और हीटर दोनों ही गाड़ी में आपको मिल जाते हैं, जिसके की कंट्रोल्स यहाँ सेंटर कंसोल पे भाई आप देख सकते हैं। यूएसबी ऑक्स और 12 वोल्ट का जो एसेसरी आउटलेट है उसका पॉइंट आपको नीचे मिल जाता है। छोटा मोटा सामान रखने की जगह दी गई है, फोन वगैरह आप रख सकते हैं। फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में ये गाड़ी आती है और जो गियर लीवर की लुक है वो यार काफ़ी बढ़िया देखने में भाई लगती है। उसके अलावा पीछे कोई बोतल होल्डर या जो कप होल्डर है वो भाई आपको गाड़ी में नहीं मिलता है। ग्लो बॉक्स की बात करें तो बड़ा सा यार काफ़ी बड़ा ग्लो बॉक्स कंपार्टमेंट आपको kwid में मिलता है। काफ़ी सारा सामान आप इस ग्लो बॉक्स में रख सकते हैं और डैशबोर्ड पे kwid की बैजिंग आपको मिल जाती है। Manually adjustable day night IRVM दिया गया है। कैबिन लाइट आपको मिल जाती है और वैनिटी मिरर आपको कोई से भी सनवाइजर पे इस गाड़ी में भाई नहीं मिलता है। को ड्राइवर सीट पे जो ग्रैब हैंडल है वो आपको नहीं मिलता है। पीछे दोनों साइड में फिक्स ग्रैब हैंडल आपको मिल जाते हैं और कैबिन में कोई भी दूसरी लाइट आपको नहीं मिलती है। स्पीकर्स आपको दरवाजे पे नहीं मिलते हैं, यहाँ डैशबोर्ड पे ही आगे की तरफ जो दोनों स्पीकर है वो प्लेस किए गए हैं, वो आप भाई यहाँ पे देख सकते हैं। ये था गाड़ी का फ्रंट कैबिन जो कि देखने में यार काफ़ी अच्छा लगता है। रियर की बात करें तो रियर दरवाजे पे भी ब्लैक कलर का इंटीरियर दिया गया है। पावर विंडो का जो कंट्रोल है वो मिल जाता है। बोतल होल्डर या स्पीकर लगाने की जगह पीछे दरवाजे पे आपको नहीं मिलती है। और भाई ये है Renault kwid 2022 की रियर सिटिंग, जो रेड कलर का इंसर्ट है वो काफ़ी बढ़िया लुक यहाँ पे देता है। फिक्स हेडरेस्ट आपको मिलते हैं, रियर पार्सल ट्रे मिल जाती है, सेंटर आर्मरेस्ट या जो कप होल्डर्स हैं वो भाई आपको गाड़ी में नहीं मिलते हैं। बैठ के देखें कि स्पेस कितना क्या है, तो अगली सीट मेरी हाइट के हिसाब से सेट है। उसके बाद दो उंगलियों की जो जगह है वो मेरे पैरों के आगे बचती है पीछे। लेग रूम और थाई सपोर्ट भाई दोनों ठीक ठाक बच जाते हैं, तो बहुत ज़्यादा स्पेस नहीं है, लेकिन छः फीट का आदमी आगे बैठे या उसके पीछे बैठे तो भाई पैर तो खैर उसके नहीं बिचने वाले हैं। और जो रियर सीट पे बैठने के बाद डैशबोर्ड की लुक है वो आपकी आंखों के सामने है और यहाँ से आप देख सकते हैं कि काफ़ी प्यारी जो लुक है वो डैशबोर्ड की आपको भाई लग सकती है। बूट की बात करें तो बूट खोलने का जो लीवर है वो ड्राइवर सीट के बिल्कुल आगे दिया गया है या पीछे भी आप चाबी लगा के बूट को खोल सकते हैं। और ये है इस गाड़ी का बूट, दो लीटर का जो बूट स्पेस है वो गाड़ी में आपको मिल जाता है। और जहाँ साइड में जहाँ शोकर्स आपको दिख रहे हैं वहाँ कोई कवर आपको भाई यहाँ पे नहीं मिलता है। और बूट फ्लोर के नीचे आपको मिलता है 14 इंच का स्पेयर व्हील, तो सेम साइज का जो स्पेयर व्हील है वो भाई आपको गाड़ी में मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं गाड़ी के इंजन के बारे में, तो Renault Kwid R X T one point zero में नौ सौ निन्यानवे सी सी, सड़सठ बी एच पी, इक्यानवे एन एम टॉर्क और 22 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज के साथ में three cylinder one litre S C E petrol engine use किया गया है, जो कि भाई अच्छी खासी पावर गाड़ी को दे देता है। बोनट पे जो डैम्पिंग है वो भी आपको मिल जाती है और क्वालिटी बहुत ज़्यादा हैवी आपको भाई Renault Kwid में भी नहीं मिलती है। अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी के प्राइसिंग की, तो Renault Kwid R X T one point zero की जो एक शोरूम कीमत है वो है पाँच लाख तैंतीस हज़ार रुपये और ये गाड़ी ऑन रोड आपको पड़ती है लगभग छः लाख रुपए की। तो छः लाख रुपए में अगर आप गाड़ी ढूंढ रहे हैं तो Renault Kwid भी एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। लेकिन अब Alto K10 2022 भी भाई इंडियन मार्केट में लॉन्च हो चुकी है, प्राइस वगैरह सब कुछ आ चुके हैं, तो थोड़ा सा देख के समझ के ही अपने लिए गाड़ी लें। कौन सी गाड़ी आपके लिए ज़्यादा बेहतर साबित हो सकती है लॉन्ग रन में या फिर इंजन में, पावर में, फीचर्स में, वो सब कुछ देखकर ही आप गाड़ी लें। बाकी Renault Kwid R X T one point zero versus Alto K ten दो हज़ार बाईस V X I plus variant का जो रिव्यू है, कंपैरिजन रिव्यू है, वो भी भाई जल्दी ही बनाने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा, ताकि आपको डिटेल में सारे जो डिफरेंस हैं वो भाई इन दोनों ही गाड़ियों में पता चल जाए और आप अपने लिए एक बेहतर और अच्छी गाड़ी चुन सकें। तो यही था आज का वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मुझे अपना सपोर्ट देते रहना। वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you दोस्तों।